सो हे गाइस, स्वागत है मेरे एक और न्यू experiment video में। एंड गाइस, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे एक सिंपल तरीके से जुगाड़ करके एक कार टॉय। जी हाँ गाइस, अगर आपके पास पुरानी वाली कार पड़ी हो सो हम उसे रिप्लेस करके नई कार हम उससे बनाएंगे और वो भी प्रॉपर तरीके से वर्क करेगी और हम उसे चलाएंगे। सो गाइज, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे कार। तो चलिए फटाफट चलते हैं अपने वर्किंग टेबल पे और काम को करते हैं शुरू।
सो यहाँ पर हम सबसे पहले पुराने toy car का बॉडी लेंगे। यहाँ पर जो ये आप गियर देख रहे हैं ये यहाँ पर लगा होना चाहिए। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार की dc motor लेना है, सिंगल शाफ्ट वाली, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उसे ले सकते हैं, ठीक है। और कुछ इस प्रकार की गियर की चक्री जो कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है, छोटी सी है और इसे कहाँ पर लगाना है मैं अभी आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम इस बॉडी को लेंगे और कुछ यहाँ पर इस तरीके से इसमें dc motor को लगाएंगे। उसके बाद इस चक्री को यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार लगाना है। सो यहाँ पर जो मेन काम था कार के गियर का वो पूरा हो चुका है। जैसे ही हम dc motor को करंट सप्लाई देंगे dc motor मूव करेगा, इसके साथ साथ ये भी चक्री घूमेगी। यहाँ पर wheels लगाएंगे वो भी मूव करेंगे। तो चलिए और आगे बढ़ते हैं इसके। सो यहाँ पर हम दो टूथपेस्ट के ढक्कन ले लेंगे और इनका क्या यूज़ है आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले हमें इन्हें कितना कट करना है मैं आपको बताता हूँ। सो सबसे पहले हमें यहाँ पर कुछ इस तरीके से मार्क करना है और इतना पार्ट हमें रखना है और इतना पार्ट जो बचता है ये वाला इसे कट कर देना है, ठीक है। सो दोनों को हम कट करते हैं। तो चलिए फटाफट करते हैं।
यहाँ पर अब हम इन्हें थोड़ा सा घिस लेंगे और घिस के थोड़ा सा सेफ में कर देंगे। सो इतना बड़ा यहाँ पर हमारे पास पेपर है घिसने वाला। इसके बाद हम इन दोनों में होल कर देंगे बीचों बीच। उसके लिए यहाँ पर हम अपने स्टोव पे आ चुके हैं, ठीक है। सो फटाफट इसे हीट होने देते हैं।
सो यहाँ पर हमारे कार के दो पहिए बन के रेडी हैं और आप बोलोगे कि भाई कार में दो ही पहिए होते हैं क्या? सो नहीं भाई, उनके साथ साथ ये डिज़ाइन किए हुए हैं, हमारे पास पहले से ही दो पहिए थे इसलिए हमने सिर्फ दो पहिए कट किए, ठीक है। सो ये हो गए हमारे wheels और अभी हम इन्हें यहाँ पर लगाएंगे। हम्म सो यहाँ पर हमारे कार के wheels और गियर वगैरह फिक्स हो गए हैं, एकदम अच्छे तरीके से ये वर्क कर रहा है, ठीक है। आपको एक बार दिखा देता हूँ ये कैसे वर्क कर रहा है। सो यहाँ पर आप देखिए किस प्रकार ये वर्क कर रहा है। सो ये बहुत ही अच्छा खासा मतलब कि वर्क कर रहा है। अभी गियर का काम तो हो चुका है। तो यहाँ पर हम एक्स्ट्रा एक और फीचर ऐड करेंगे अपनी कार में, जो कि है आपने बड़े-बड़े कार्स में अगर देखा होगा, कार्स या टू व्हीलर्स में अक्सर आपने देखा होगा जो गियर वाला पार्ट होता है उसके लिए सेपरेट oil का एक बॉक्स बना होता है, ठीक है, oil बॉक्स, ठीक है। सो वो सारे गियर्स मतलब कि oil में ही डूबे रहते हैं, ठीक है। Oil इसीलिए डाला जाता है कि वो गियर्स जो होते हैं वो फ्रीली मूव हो सके, इसीलिए oil डाला जाता है। तो हम भी उस बात को ध्यान में रखेंगे और हमारे जो यहाँ पर गियर्स लगे हुए हैं इनको भी हम फ्रीली मूव हो सके इसके लिए हम ऑयल के लिए जुगाड़ करेंगे। तो कैसे करते हैं आपको मैं दिखाता हूँ, चलिए। सो यहाँ पर इतना जो एरिया आप देख रहे हैं इसका हमने मेज़रमेंट कर लिया है और यहाँ पर ही हम ऑयल की टैंक बनाएंगे छोटी सी। सो इतना हमने मेज़र कर लिया है और मेज़र करके कुछ इतना छोटा टैंक हमने बना लिया है। सो यहाँ पर ये कुछ इस प्रकार लगाया जाएगा। सो हम इसे इंस्टेंट ग्लू से फिक्स कर देते हैं एकदम अच्छे तरीके से। सो यहाँ पर हमने प्रॉपर तरीके से इस बॉक्स को चिपका दिया है और अब बाहर की चीज़ कोई भी अंदर नहीं जा सकती और ऑयल जो हमारा हो गया वो बाहर नहीं आ सकता, ठीक है। सो अभी हम इसमें यहाँ पर हमने होल कर दिया है ऑयल डालने के लिए। सो अभी हम इसमें ऑयल डाल देते हैं। सो यहाँ पर हमने ऑयल ले लिया है और आपको ये इंस्टेंट ग्लू की बॉटल दिख रही होगी, लेकिन हमने इसमें ऑयल डाल के रखा है। और गाइज अभी हम इसको हम अपने कार के बॉक्स में डालते हैं। तो अब हम इसकी टेस्टिंग करेंगे, तो चलिए चलते हैं इसके लिए बाहर।
सो, यहाँ पर हमने बैटरी के कनेक्शन dc motor को कर दिए हैं, ठीक है। सो, देख सकते हैं आप। और जैसे ही मैं इस वायर को टच करूँगा, सो ये देखना आप, और ज़्यादा इसे मैं नहीं घुमाऊंगा क्योंकि यहाँ पर dc motor लगा हुआ है, वो वाटरप्रूफ नहीं है हमारा dc motor, ठीक है। सो गाइस, जैसा कि आपने देखा कि आपको मैंने अलग-अलग तरीके से अलग-अलग जगह पर इसे चलाकर दिखाया हमारे इस कार के इंजन को, और ये बहुत ही पावरफुल हो चुका है, ठीक है।
सो गाइस, ये जो वीडियो है ये कार के पार्ट वन वाला वीडियो है। एंड गाइस, इसके बाद जो नेक्स्ट वाला वीडियो आएगा वो कार के पार्ट टू वाले वीडियो में होगा। और ऐसा करने का मेरा एक ही मकसद था, जो कि था अगर मैं इसी वीडियो में आपको फुल कार का बना के दिखा देता वो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाता और आपको देखने में उतना आपका मन नहीं करता, आपका टाइम भी वेस्ट ना हो, इसीलिए मैंने ये पार्ट वन वाला वीडियो रखा। इसके बाद जो पार्ट टू वाला वीडियो लाऊंगा सो वो कार की हम डिज़ाइनिंग करेंगे अच्छे तरीके से, उसका कवर बनाएंगे और स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। सो गाइस, पार्ट टू वाला भी वीडियो ज़रूर देखना और इस वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।